अब छा जाए अंधेरा तो सूरज बन निकलना पड़ता है। आसमां में चमकने के लिए उसे भी तपना पड़ता है। ये कहानी है भारतीय cricket में सूर्य की तरह चमक बिखेर रहे Suryakumar Yadav की, जिसके बल्ले के खौफ के आगे बड़े से बड़ा दिग्गज बॉलर भी पानी मांगने लगता है। वो Suryakumar Yadav जिनका बल्ला मैदान के चारों ओर रनों का अंबार लगा रहा है, जिस Surya को आज दुनिया सलाम कर रही है, जिस Surya के आगे आज सब नतमस्तक हैं। क्या आप जानते हैं उस Surya को कभी Virat Kohli ने झिड़क तक दिया था? जी हां, Virat Kohli के साथ मैदान पर गजब का तालमेल दिखाने वाले Surya को एक बार कोहली के गुस्से का सामना करना पड़ा था। वाकया 2020 में आईपीएल का सीजन चल रहा था, उसका है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और मुंबई इंडियंस की टीमें आमने सामने थी। इस दौरान एक ऐसा लम्हा आया जब बैटिंग कर रहे Surya को लेकर Virat ने कुछ स्लेजिंग की और घूरने लगे। Surya ने भी कोहली को घूर कर देखा। इस मैच में भी हमेशा की तरह Surya ने कमाल की बैटिंग की थी। Surya ने तिरालीस बॉल पर उनासी रन बनाए और मुंबई इंडियंस को जीत दिलाई। लेकिन साल 2020 का वो वाकया अब इतिहास हो चुका है। अब Virat के साथ Surya की जोड़ी जब मैदान पर आती है तो रनों का अंबार लग जाता है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मैच में इस जोड़ी ने एक बार फिर वही कमाल दोहराया। रोहित और राहुल आउट हो चुके थे, तब मैदान पर Virat और Surya मौजूद थे। अचानक Surya ने गेयर बदला और छक्के लगाने शुरू कर दिए। Surya को रंग में आता देखकर Virat ने भी चौके छक्के जमाए। इस जोड़ी ने सिर्फ 41 बॉल में 100 रन पूरे कर लिए। दोनों के बीच 102 रनों की साझेदारी हुई। इस जोड़ी ने भारत के लिए सबसे अधिक रन रेट के साथ शतकीय साझेदारी का नया भारतीय रिकॉर्ड भी बनाया। दोनों ने 15.30 के रन रेट से रन बनाए। पहले ये रिकॉर्ड धोनी और KL Rahul के नाम था, जो 2016 में इन्होंने 13.1 के रन रेट से वेस्टइंडीज के खिलाफ बनाया था। Virat Surya की जोड़ी बनने की बड़ी शुरुआत एशिया कप से हुई, जहां हांगकांग के खिलाफ Surya के बल्ले ने आग उगली और सिर्फ 26 बॉल पर 65 रन जड़ दिए। इस पारी में 6 चौके और 6 छक्के शामिल थे। इसी मैच में Virat ने 44 बॉल पर 59 रन बनाए, लेकिन Surya की पारी देखकर Virat भी हैरान हो गए और उन्हें झुककर नमस्कार किया और कहा, क्या है ये? Virat के इस रिएक्शन पर मैच जीतने के बाद Surya ने कहा, Virat Kohli के हाव भाव दिल छूने वाले थे। मुझे इससे पहले कभी इस तरह का अनुभव नहीं था। मैं हैरान था कि आखिर वो मेरे से आगे क्यों नहीं जा रही हैं और जब मुझे एहसास हुआ तब मैंने उनसे साथ में चलने के लिए कहा। वो मुझसे कहीं अधिक अनुभवी हैं। Virat Surya की जोड़ी के रन मशीन बनने की गूंज और इन दोनों के आपसी समझ का नमूना सोशल साइट्स पर भी दिखने लगा है। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे मैच के बाद Virat ने इंस्टाग्राम पर Surya के लिए मराठी में लिखा, मानला रे बाहू यानी मान गए भाई। Surya ने भी विराट को भी मराठी में ही जवाब देते हुए लिखा, भाऊ यानी भाई। Suryakumar Yadav इस साल टी मैचों में सबसे कम गेंद खेलकर 1000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। उनके नाम सबसे ज्यादा सिक्स लगाने का रिकॉर्ड भी जुड़ चुका है। Suryakumar Yadav ने 31 टी मैच खेलकर एक रन बनाए, जिसमें इनका औसत तिरालीस दशमलव दो और स्ट्राइक रेट एक सौ सतहत्तर दशमलव नौ का रहा। हैरानी की बात यह है कि Surya ने इंटरनेशनल मैचों में इकतीस साल की उम्र में पिछले साल 14 मार्च 2021 को इंग्लैंड के खिलाफ अपने करियर का आगाज किया है, लेकिन अब वो हर पोजीशन में बैटिंग करने को लेकर खुद को साबित कर चुके हैं।